Hello friends, victory zone Shiksha Mantra में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। चलिए आज हम शुरू करेंगे पर्यावरण अध्ययन। तो पर्यावरण अध्ययन में कुछ महत्वपूर्ण बिंदु यहाँ पर मैं आपके लिए लेकर आई हूँ। उसमें आप ध्यान से देखेंगे कि क्या क्या चीजें हमको आवश्यक हैं। जैसे सबसे पहले हमारा पॉइंट यहाँ पर दिया गया है जो जैव विविधता के बारे में। जैव विविधता का प्रथम बार प्रयोग सन 1985 में वैज्ञानिक डब्ल्यू जी रोजन द्वारा बताया गया। एक बार फिर बता देती हूँ क्या लिखा है यहाँ पर, जैव विविधता। ये जैव को थोड़ा सा करेक्ट कर लेंगे, ये प्रिंटिंग मिस्टेक है। जैव विविधता शब्द का प्रथम बार प्रयोग सन 1985 में वैज्ञानिक डब्ल्यू जी रोजन द्वारा किया गया था। दूसरा पॉइंट है हमारा, उष्णकटिबंधीय वर्षावन को जैव विविधता का भंडार कहा जाता है। उष्णकटिबंधीय वर्षावन को जैव विविधता का भंडार कहा जाता है। नेक्स्ट है हमारा प्रवाल भित्तियों के बारे में। तो प्रवाल भित्तियों को समुद्र के वर्षावन भी कहते हैं। प्रवाल भित्तियों को क्या कहा जाता है? कभी अगर क्वेश्चन आता है हमारे पास ऑब्जेक्टिव में तो प्रवाल भित्तियों को समुद्र के वर्षावन भी कहते हैं। या अगर क्वेश्चन हमारे पास उल्टा आ जाए कि वर्ष समुद्र के वर्षावन किसे कहा जाता है, तो इसका आंसर क्या होगा कि ये प्रवाल भित्तियां हैं जो समुद्र के वर्षावन कहलाती हैं। नेक्स्ट है, सुंदरवन विश्व का सबसे बड़ा मैंग्रोव वन है जिसमें सुंदरी वृक्ष मिलता है। तो जो विश्व का सबसे बड़ा मैंग्रोव वन है वो कौन सा है यहाँ पर? सुंदरवन। सुंदरवन विश्व का सबसे बड़ा मैंग्रोव वन है। नेक्स्ट है, किसी क्षेत्र विशेष में उपस्थित प्रजातियों की कुल संख्या को क्या कहा जाता है? उसकी अल्फा विविधता। यदि आपको प्रश्न आता है अल्फा विविधता के बारे में तो अल्फा विविधता क्या कहलाती है? किसी क्षेत्र विशेष में उपस्थित प्रजातियों की कुल संख्या अल्फा विविधता कहलाती है। नेक्स्ट है हमारा रेड स्टैग। रेड स्टैग जो है, ये रेड स्टैग क्या चीज है? रेड स्टैग हमारे पास जो है ये कश्मीर के दाचीगाम राष्ट्रीय उद्यान में पाया जाता है। जो रेड स्टैग है ये कश्मीर के दाचीगाम राष्ट्रीय उद्यान में पाया जाता है, एक प्रकार की प्रजाति है। नेक्स्ट है फूलों की घाटी। फूलों की घाटी जो है ये कहाँ पर स्थित है? चमोली जिले में स्थित है फूलों की घाटी। फूलों की घाटी हमारे पास जो है ये चमोली जिले कहाँ पर है? ये उत्तराखंड उसमें स्थित है। नेक्स्ट है भारत का पहला राष्ट्रीय उद्यान। भारत का पहला राष्ट्रीय उद्यान जो है ये उत्तराखंड में है, जिसका नाम है जिम कार्बेट राष्ट्रीय उद्यान। नेक्स्ट पॉइंट है हमारा, भारत का पहला तप्त स्थल पश्चिमी घाट है जिसका विस्तार श्रीलंका तक है। एक बार इसे ध्यान से देखिएगा कि भारत का पहला तप्त स्थल यहाँ पर बताया गया है। जो भारत का पहला तप्त स्थल है वो कौन सा है? पश्चिमी घाट है, जिसका विस्तार श्रीलंका तक है। और इसके बाद जो हमारा नेक्स्ट है वो है भारत का दूसरा जो तप्त स्थल। अभी हमने इसके पहले पहला तप्त स्थल पढ़ा, तो अब है दूसरा तप्त स्थल। जो दूसरा तप्त स्थल है वो पूर्वी हिमालय है, जिसका विस्तार जो है वो कहाँ तक है? म्यांमार तक है। तो भारत का दूसरा तप्त स्थल जो है वो पूर्वी हिमालय है, जिसका विस्तार म्यांमार तक है। नेक्स्ट है दुधवा। दुधवा जो है राष्ट्रीय उद्यान, ये उत्तर प्रदेश में गेंडा परियोजना इसमें चलाई जा रही है। कौन सा राष्ट्रीय उद्यान है? दुधवा राष्ट्रीय उद्यान, ये कहाँ पर है? उत्तर प्रदेश में है। और इसमें क्या चलाई जा रही है? गेंडा परियोजना इसमें चलाई जा रही है। नेक्स्ट है हमारे पास world wild fund. World wild fund जो है इसका प्रतीक क्या है? ज्वाइंट पांडा है। जो डब्ल्यू डब्ल्यू एफ हम बोलते हैं वर्ल्ड वाइल्ड फंड, इसका जो प्रतीक है, जो साइन है, वो क्या है? ज्वाइंट पांडा है। नेक्स्ट है इंदिरा गांधी वन्य अभयारण्य। जो इंदिरा गांधी वन्य अभयारण्य है इसको टॉप स्लिप के नाम से जाना जाता है। जो इंदिरा गांधी वन्य अभयारण्य, इसके पहले भी हमने कई बार पढ़ा है, तो इसका जो एक स्पेशल नाम जो दिया गया है वो है टॉप स्लिप। ये टॉप स्लिप के नाम से भी जाना जाता है। नेक्स्ट है हमारे पास राष्ट्रीय वन्यजीव कार्य योजना। राष्ट्रीय वन्यजीव कार्य योजना जो है वो उन्नीस सौ बयासी में जारी की गई थी। अगला पॉइंट है देश का सबसे बड़ा राष्ट्रीय उद्यान। जो देश का सबसे बड़ा राष्ट्रीय उद्यान है, ये इसे थोड़ा सा करेक्ट कर लेंगे, ये हिमित है ना कि हिम्मत। हिमित जो है ये कहाँ पर है? लेह में। तो देश का सबसे बड़ा राष्ट्रीय उद्यान हिमित लेह में है। नेक्स्ट है साउथ बटन। साउथ बटन क्या है? ये अंडमान देश का सबसे छोटा उद्यान है। तो जो साउथ बटन है कहाँ है? अंडमान में है। और जो देश का हमारे सबसे छोटा उद्यान है इसका नाम है साउथ बटन। नेक्स्ट है मणिपुर का काइबुल। ये क्या नाम है इसका? काइबुल। काइबुल लवजीत राष्ट्रीय उद्यान, ये विश्व का एकमात्र तैरता उद्यान है। जी हाँ, जो हमारे विश्व में जो तैरता उद्यान है तो एकमात्र तैरता उद्यान हमारे पास है, वो क्या है? मणिपुर का काइबुल राष्ट्रीय उद्यान। तो इस तरीके से हमने जो अभी कुछ पॉइंट्स पढ़े हैं, इनको आप बहुत अच्छे से प्रैक्टिस कीजिए और चाहें तो आप कॉपी में इसे नोट भी कर सकते हैं। Thank you. और वीडियो को प्लीज़ आपको पसंद आया हो तो अधिक से अधिक इसे लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब ज़रूर करें। Okay, so thank you.